दोस्तों अगर आप भी चाइना का फोन यूज करते हैं फिर साउमी का फोन यूज करते हैं और उसमें भी आपने डाल के रखा है MI Pay और उसपे अगर आपने रजिस्टर करके रखा है अपना UPI अकाउंट और आप चाहते हैं कि हम उस MI Pay से अपना डी रेजिस्टर कर सके अपना UPI अकाउंट तो आज ये वीडियो उसी के यूपर है तो आप प्लीस इस वीडियो के स्टार्टिंग से लिए के लागे लास तक जरूर देखें क्योंकि ये आपकी पेमेंट सेक्यूर्टी के उपर भी most important वीडियो होने वाली है तो hello and welcome दोस्तों मैं हूँ अशीश आप देख रहे हैं टेक्नो पार्ट शाला तो बिना किसी देरी के आगे बढ़ते हैं बिसिकली सबसे पहले मैं बात करता हूँ जिस परकार से गूगल पे में जिस परकार से पे टी एम में एंड फोन पे भीम यूपी आई में डी रेजिस्टर्ड यूपी आई का ओप्शन होता है अगर हाप MI पे चलाते हैं तो वहाँ पे आपको कोई भी ऐसा ओप्शन देख रहता है उनका तो यही कारण होता है कि वो डी रेजिस्टर्ड नहीं करवाती है और यह भी वो देखती है कि अगर हमारा डेटा डी रेजिस्टर्ड हो रहा है तो कोई ना कोई बंदा उनके एप से जम करके और किसी एप पर जा रहा है तो इससाब से गूगल पर फोन पे वगेरा यह भी एप हैं, यह ज़्यादा से क्योर हैं, एस कंपेर टू M.I.Pay, तो आप भी अगर करना चाहते हैं, डी रेजिस्टर्ड, तो मैं आपको सिंप्ली सी भासा में बता दूँ, वहाँ पर कोई भी ऐसा उप्शन नहीं है, जिसके जरी आप डी रेजिस्टर्ड कर सकते हैं, लेकिन कुछ ऐसे तरीके हैं, जिसके जरी आप अपना U.P.I. अकाउंट वहाँ से हटा सकते हैं, और जितनी भी वहाँ पर U.P.I. हैं, वो सारी ब्लॉक कर सकते हैं, तो इसके लिए आपको थोड़ी भागा दोड़ी जरूर करनी पड़ेगी, तो इसके लिए आपको जाना पड़ेगा अपनी ब्रांच में हो, बहाँ पर जाईए, और जितनी भी आपके उस एकाउंट को, जो भी अपनी M.I.P. से रेजिस्टर्ड करा के रखाए, या तो आ अपने मोबाइल नमबर को भी चेंज कर लीजिए, और एडरेस को भी थोड़ा बहुत चेंज कर दीजिए, अपने फॉर्म नमबर 16 होता है, साइद मैं जानता हूँ, इस हिसाब से मुझे पता है, तो वहाँ पर जाकर आप अपना मोबाइल नमबर जो भी रेजिस्टर्ड जिसके जरी आप बाच सकते हैं, और आपको ये जानना है कि कैसे हम अपनी UPI अकाउंट को डी रेजिस्टर्ड कर सकते हैं, तो मैं आपको ये वाली वीडियो बना चुका हूँ, जाके चेक कर लीजे, मैंने उसमें जरूर बता है कि कैसे आप अपने फोन से किसी भी UPI अका करने में थोड़ी भी प्रोब्लम फिर आती है, तो मुझे कमेंट्स में जरूर पूछे, क्योंकि ये भी किसी बंदे ने मेरे से पूछा था, तो मैंने उनका रिप्लाय कर दिया, और आपको कोई भी क्वेरी हो, UPI रिलेटेड, UPI फ्रॉड रिलेटेड मेरे से पूछ कि मैं चलबा में सा ऐसी knowledgeable informative वीडियो लाते रहता हूँ, थैंक यू सो मच पर वचिंग दिस वीडियो, एंड कल मिलते हैं